लेंद और डेट अब इन्हें पहली बार देखा तो इवन मुझे लगा कि एक क्वेशन सही है बट एक्चिली में एक क्वेशन गलत है ठीक है क्वेशन गलत इसलिए है क्योंकि मुझे लगा था कि ससी इतने अच्छे सवाल को भर बात कर सकता है ठीक है तो यहां पर अगर आप कट करने जाते हो सर तो देखिए अगर रेगुलेर अक्टागन कट करना है तो आपको किस तरह से कट करना पड़ेगा अक्टागन में देखि आपको निकालोगे तो फौड़ी दिग्री मिलेगा पहली बाद अगर आपने इसको आट बोल दिया और इसको छै बोल दिया तो आपकी यह कंडिशन कभी साटिस्फाइब होगी ही नहीं क्योंकि अगर आपने रगुलर अक्टागन कट किया एक से इसको आपने बोल दिया क दो यह एकसे माईनस एकस्टकॉशन हो तो इसको नहीं राए ऐ सब्सक्यानागन है और अगर इस तो यह पड़के प्रईकर और इसको यह बना है अगर आपको ये question solve करना है, मैं ये देख रहा था कि अगर ये सही question होता, तो इस question को करने का तरीका क्या होता, तो कि options अगर सामने हैं, मैं हमेशा options को देखता हूँ, जब इस question को मैंने पहली बार देखा था, तो 17.5 के paper के just बात, किसी ने मुझे question बज़ा था, option भी बज़े पर मुझे ये surety नहीं देखी, ये correct option है, जो exam में आये होंगे, जो कि वो memory loss भी होता है ने लोगा, तो लेकिन जब ये exact option मेरे सामने आये, और मैं आपको बस hint दे रहा हूँ कि आगे अगर ये सवाल कभी करना हो, तो कैसे करना है, तो अगर वो सही question होगा, तो दो चीज़े आप देखो logically, कि जो भी side 8 और 6 दिया हुआ है, आपने octagon काटा, तो उस octagon की जो side होगी वो 6 से कम होगी, for sure, 6 से बड़ी थोड़ी होगी, ठीक है, अगर ये square ही होता, लेट से, ये square होता 6 भाई 6 का, तो 6 से कम होनी वाली है, ठीक है, तो 6 से अगर कम होने वाली है, वो side तो आपको यही check करना था, कि कहाँ पर मुझे value 6 से बड़ी मिलनी है, वो तो possible ही नहीं है, जो 6 root 11 minus 9, ये root 11 आपको पता है, कितना होता है, 3 से बड़ा होगा, 3 3 से 9 होता है, अगर आपने इसको 3 भी assume किया, तो 18 minus 9, 9 होगा, possible ही नहीं है, 4 root 7 minus 11, जा ध्यान से समझना, ये negative है, क ठीक है, तो आप जान दें, अगर आप इसको 2.7 भी assume कर लो, तो ये 10.8 बन रहाएगा, minus 11 negative, हो सकता है, नहीं हो सकता है, equation नहीं बना नहीं है, अगर option आपके पास exact exam में है, को यूज करो आप, मैं आ रहा हूँ 5 root 13 minus 8, जा आप सोचते है, root 13 के बारे में, root 13 जो होगा, वो 3 से बढ़ा होगा, 4 से छोटा होगा, being precise I can say, it is approximately 3.6, क्योंकि 36 का square 1296 होता है, 12.96, 3.6 अगर आप इसको देखते हो, धान से ज़रा तो देखना कितना आ जाएगा, 5 3s आ 15, और अगर इसको आप 3 भी मान लो सर, तो 15 minus 8, 7 हो रहा है, जो कि possible ही नहीं है, ठीक है, ये भी possible नहीं एक ही option possible है, वो पहला, तो option का इस्तेमाल करीए न सर, तो वैसे ये question सही नहीं है, मैं आपको example दे रहा हूँ कि अगर उन्हें प्रॉपर एक बना के दिया होता question, जिसमें उन्हें इसको square use किया होता, और फिर से आप octagon cut कर रहे होते हैं, right, डिखना, ऐसे question करना होता है, option ज हो जाते हैं, सवाल है कि क्या आप option checking use कर पाते हो, geometry के question में, mensulation के question में, मुझे पता है नहीं, आप option check arithmetic में करना जानते हो, या नहीं करते हो, तो वो तो बेखूफी है न, logic इस्तेमाल करो, option check करो जहां भी हो रहा है, यह तो basic condition है न, कि 6 से कम होना चाहिए, मुझे पता है, त इस तरह से options हैं, आप easily, you know, you can mark the answer without doing anything, अब इसके लिए क्या आप geometry की तेयरी करो के, यह तो simply visualization है, यह ऐसे कटो रहा है, बस logic लगा दिया कि 6 से कम होगा, इस पर काम करो अगर आपको वाकई में बहतर करना exam में दो,